नहीं देखिए जिस तरह से दो मुसल्मान की पुलीस कर स्टड़ी में हत्या कर दी गई निश्चित रूप से ये बहुत बड़ा जगन अप्राद है और जिस तरह से बिहार सरकार इस पूरे मामले को लिपापोती करना चाहती है और कुछ पदादीकारी को सस्पेंड करके मामला को दवा देना चाहती है निश्चित रूप से ये निंदनिये है अब पूरे मामले में बचानी की कोशिस की जा रही है ये निश्चित कुमार असपस्ट हो गया है कि लगातार बिहार में सक्षकों के खिलाब जिस तरह से अत्याचार बढ़ा है और सरकार के अंग के दौरा पुलीस पडशासन के दौरा ये अत्याचार की घटना होई है पिछले कुछ दिनों पहले एक मुस्लिम समाज के विर्दवैक्ति की दिन दहारे जला कर मार दिया गया उस पर भी निश्चित कुमार नियाए लोगों को नहीं दे सके अभी फिर ये घटना घटी है दो लोगों को पुलीस के स्टड़ी में मार दिया गया मुझे लगता है कि निश्चित कुमार भारतिये जन्ता पार्टी के साथ जब से जुड़े हैं तो जिस तरह जोगी उत्तर परदेश में मानव अधिकार का उलंगन कर रहा है उसी तरह निश्चित कुमार की भी सरकार प्युक बनाना चाहिए जब गिरफतारी होती है उसकी सूचना DSP, DSP सब को जाती है उसके बावजूद उसकी अगर हत्या करती गई तो कहीं ने कहीं इसमें तमाम थानेदार से ले करके DSP, DSP तक की सनलिपता है इसलिए तमाम पर हत्या का मुकदमा किया जाए बाद में जाच बताएगा कि DSP की सनलिपता कितनी है, नहीं है, DSP की कितनी है कौन लोग जिम्मेदार है हत्या का मुकदमा दर्श किया जाया और प्रित पढ़िवार को एक एक करोर रुपया दिया जाना चाहिए दोनों नौजवान के प्रित पढ़िजनों को एक एक करोर रुपय दिये जाने की मांग, राष्ट ये जन्त अदल करता है झाल